कहीं आपके साथ भी तो सोने की खरीदारी में ठगी तो नहीं हो रही? अगर आप अब सोना खरीदने जाएंगे तो ये वीडियो आपके लिए ही बनाया गया है। सोने को खरीदने से पहले हमारा ये वीडियो जरूर देखें। लोगों को ठगी से बचाने के लिए सरकार ने सोने के आभूषण पर हॉलमार्किंग अनिवार्य कर दिया है, लेकिन इसके बाद सोने की मिलावट में यानी सोने के गहनों में अभी भी देश में धड़ल्ले से नकली सोना बेचा जा रहा है। हॉलमार्किंग फेडरेशन ऑफ इंडिया ने भी इस बात को माना है कि कुछ लोग सोने के आभूषण पर नकली हॉलमार्किंग कर ग्राहकों को चूना लगा रहे हैं। फेडरेशन ने केंद्र सरकार को पत्र लिखकर नकली हॉलमार्किंग को रोकने के लिए सख्त से सख्त कदम उठाए जाने की मांग भी की है।
बेटो काम तो करे कोनी दो पीसा को और लोन लियो है सात लाख को। के करे रही तारी ब्याह?
पूरी वेब सीरीज देखने के लिए डाउनलोड करें स्टेज ऐप।
Hallmarking federation of India के प्रेसिडेंट जेम्स जॉन्स का कहना है कि सरकार ने अभी तक हॉलमार्किंग के पुराने लोगों पर बैन नहीं लगाया है। इसी की आड़ में नकली हॉलमार्किंग कर कम रेट वाले सोने के गहने ग्राहकों को ज्यादा कैरेट के बताकर लगातार बेचे जा रहे हैं। नकली हॉलमार्किंग पर रोक लगाने के लिए सरकार को पुराने लोग इस्तेमाल करने की समय सीमा तय कर देनी चाहिए और तय सीमा के बाद इसे पूरी तरीके से बैन कर देना चाहिए। शायद इसके बाद ही नकली सोने की खरीद फरोख्त से बचा जा सकता है। अब आपको बताते हैं कि आखिरकार हॉलमार्किंग होती क्या है। हॉलमार्किंग सोने की शुद्धता की गारंटी होती है। हॉलमार्किंग हर आभूषण पर लगने वाला एक निशान होता है, जिसमें भारतीय मानक ब्यूरो का लोगो उसकी शुद्धता की पहचान होता है। इसके साथ ही टेस्टिंग सेंटर आदि की भी जानकारी आप उसी हॉलमार्क से आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। किसी आभूषण में सोने की मात्रा अलग-अलग होती है, जो कि उसकी शुद्धता यानी कैरेट के आधार पर तय होती है। कई बार ज्वेलर्स कम कैरेट के आभूषण ऊंची कैरेट की कीमत वसूलते हैं। इसी को खत्म करने के लिए हॉलमार्क का अनिवार्य किया गया है। कई बार आपने भी देखा होगा कि कम कैरेट वाले सोने को ज्यादा कैरेट का बताकर दुकानदार बेचते नजर आते हैं और कई लोग इसकी ठगी के शिकार हो जाते हैं। अब आपको बताते हैं कि असली सोने की पहचान कैसे करें, यानी असली हॉलमार्क की पहचान आप कैसे कर सकते हैं। सरकार ने पिछले साल एक जुलाई से गोल्ड ज्वेलरी की हॉलमार्किंग के तीन संकेत जारी किए थे, जिसमें से पहला संकेत क्या है वो बताते हैं। बी I S hallmark का निशान होता है, जो कि तिकोने शेप में मिलेगा आपको। दूसरा संकेत शुद्धता की पहचान होता है, यानी इससे आपको पता चल पाएगा कि गहना जो आपने खरीदा है उस वो कितने कैरेट का है। तीसरा संकेत होता है डिजिट का एक अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है, जिसे एच यू I D कहा जाता है।
एच यू I D का मतलब होता है हॉलमार्क यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये जो नंबर होता है ये सिक्स डिजिट का नंबर होता है। हॉलमार्किंग के वक्त हर ज्वेलरी को एक H U I D number allot किया जाता है। ये एक यूनिट नंबर होता है। इससे आप सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि अब साफ हो चुका है कि आप जब भी सोना खरीदने जाते हैं तो जो भी सोना खरीदते हैं उसमें हॉलमार्क है या नहीं ये जरूर चेक करें। और जिस तरीके से तीन संकेत साफ तौर पर मैंने बताए हैं, जब भी सोना लेने जाएं इन बातों का खास ध्यान रखें। फिलहाल के लिए इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा।